Hi guys, आप देख रहे हैं गेम ऑन और आज मैं आप सबके लिए थोड़ी डिसअपॉइंटिंग खबर लेकर आई हूं। अब तक तो आप जान ही गए होंगे कि हमारे ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट और वर्ल्ड चैंपियनशिप्स के silver medalist javelin thrower Neeraj Chopra Commonwealth Games में हिस्सा नहीं ले पाएंगे। 28 जुलाई से शुरू होने वाले commonwealth games में जो इंडियन कंटिंजेंट के फ्लैग बेयरर होने वाले थे ओपनिंग सेरेमनी में neeraj chopra, अब उन्हें अनफिट डिक्लेयर कर दिया गया है। बताया जा रहा है कि उन्हें ग्रोइन इंजरी हुई है जो उन्होंने एथलेटिक्स चैंपियनशिप के दौरान सस्टेन की और इसके चलते उन्हें अब एक महीने का रेस्ट एडवाइस दिया गया है। अगर एक महीने तक रेस्ट करेंगे neeraj chopra तो जाहिर तौर पर वो commonwealth games में जो अब से कुछ ही दिनों बाद शुरू होने वाले हैं उनमें हिस्सा नहीं ले पाएंगे। उनकी गैर मौजूदगी भारतीय कंटिंजेंट के लिए एक बड़ा झटका ज़रूर माना जा रहा है, क्योंकि श्योर शॉट मेडल है neeraj chopra. जब भी वो किसी भी वर्ल्ड स्टेज पर इंडिया की तरफ से javelin throw के लिए मैदान में उतरते हैं, मेडल आना अब लगभग पक्का माना जाता है। लेकिन 24 साल के neeraj chopra ने फैसला लिया है कि अब वो अपनी इंजरीज के होते हुए एडजस्ट नहीं करेंगे, अपनी बॉडी को फुल रिकवरी का टाइम देंगे और उसके बाद ही जब वो पूरी तरह से फिट डिक्लेयर हो जाएंगे तब वो मैदान में वापस उतरेंगे। साफ है कि commonwealth games वो मैदान नहीं है और इंडियन कंटिंजेंट के लिए एक मेडल कम यहां पर लगाया जा रहा है। लेकिन इसके साथ ही मैं आपको ये भी बता दूं कि javelin थ्रो में और दो कौन से नाम हैं जिन पर अब भारतीय होप टिके होंगे, तो वो दो नाम जो है वो है dp manu और rohit yadav के। दोनों ने हालांकि काफ़ी अच्छा प्रदर्शन दिखाया है नेशनल लेवल पर, लेकिन क्या उनका थ्रो मेडल लेने की कैटेगरी में आएगा या नहीं आएगा, इस पर सवाल अभी बने हुए हैं। खासतौर पर commonwealth games में जिसमें पाकिस्तान के अरशद नदीम हैं जो कि उन्होंने पोडियम फिफ्थ फिनिश किया था वर्ल्ड चैंपियनशिप में, और उनके अलावा 2012 के ओलंपिक चैंपियन भी commonwealth games में नज़र आएंगे और साथ ही जो पीटर्स हैं वर्ल्ड चैंपियन हैं वो भी इन commonwealth games में नज़र आने वाले हैं। इतनी बड़ी एक फील्ड है, काफ़ी डेप्थ है उन सभी javelin थ्रोअर्स के एक्सपीरियंस की भी और उनके थ्रो में भी बहुत रीच है जो अब इंडियन कंटिंजेंट के सामने होंगे। मेडल आना थोड़ा मुश्किल लग रहा है javelin थ्रो से। तो ये बड़ा झटका टीम इंडिया को मिला है commonwealth games शुरू होने से पहले। अभी आधिकारिक तौर पर इस बात का ऐलान नहीं हुआ है कि अब इंडियन कंटिंजेंट का फ्लैग बेयरर कौन होगा, लेकिन इसके अलावा भी मैं आपको बता दूं कि commonwealth games से इंडिया की होप्स काफ़ी हाई हैं। रेसलिंग डिपार्टमेंट से हो सकता है कि कुछ अच्छे हमें मेडल्स यहाँ मिलें। उसके अलावा बॉक्सिंग से भी उम्मीद लगाई जा रही है, टेबल टेनिस से भी उम्मीद लगाई जा रही है और इस बार महिला क्रिकेट टीम भी चुनी गई है क्योंकि पहली बार महिला क्रिकेट को भी शामिल किया गया है commonwealth games में और इंडिया की टीम काफ़ी मजबूत दावेदार मानी जा रही है पोडियम फिनिश के लिए। एक बुरी खबर से इंडिया के कैंपेन की शुरुआत भले ही हुई हो, लेकिन हम उम्मीद लगा रहे हैं कि आगे कोई ऐसा झटका ना आए और साथ ही neeraj chopra को फुल रिकवरी के लिए इंतजार करना चाहिए। हमारी शुभकामनाएं उनके साथ है और हमारा पूरा सपोर्ट हमारे चैंपियन javelin thrower के साथ है।